Hi guys, welcome to this channel. This is the third time मैं ये वीडियो बना रही हूँ, ऑडियो uh, बनाने की कोशिश कर रही हूँ, बट कुछ ना कुछ बीच में हो जाता है, तो I hope इस बार ये सक्सेसफुल रहेगा। Uh, मेरा जो डिस्कशन का जो मुझे इम्पोर्टेंट पार्ट लगा वो ये लगा कि ट्विन फ्लेम्स हमारे मिरर होते हैं, तो उसका मतलब क्या होता है, और वो हमें रिफ्लेक्ट करते हैं, उसका मतलब क्या होता है। तो जब आप अपने मिरर में देखते हो अपने आप को, तो आप उसमें क्या देखते हो? आप अपना आप, आपको आपका फेस दिखता है, आपके मोल्स हैं कहीं वो दिखते हैं, आपको आपके स्कार्स भी दिखते हैं, सब फीचर्स दिखते हैं, हर एक चीज़ आपको मिरर में क्लियरली दिखती है। तो मिरर कभी भी चूज नहीं करता कि आपको क्या दिखाना और क्या नहीं दिखाना है। तो इसी तरह ट्विन फ्लेम्स भी हैं कि वो आपको आपका ट्रुथ दिखाएँगे, वो आपको चूज नहीं करेंगे कि आपको क्या दिखाना है। ट्विन फ्लेम्स जो हैं वो अनकॉन्शियसली ही, कॉन्शियसली मोस्टली रनर्स नहीं करते हैं कुछ भी, वो अनकॉन्शियसली जो भी एक्शंस लेते हैं वो इसलिए लेते हैं कि वो आपके ट्रिगर्स को और फियर्स को आपके सामने ला के रख सके, आपके अंदर जो इश्यूज चल रहे हैं वो आपके सामने ला सकें। तो अगर आप, अगर रनर जो बेसिकली हैं उनको खुद को बेचारों को नहीं पता होता कि वो क्या एक्शन कर रहे हैं जिस वजह से दूसरे की लाइफ में क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है, और आप उनको ये भी नहीं पता होता कहीं ना कहीं कि आप रियलिटी में उनसे प्यार करते हो कि नहीं करते हो, कि आप वो चीज़ कहीं ना कहीं, फॉर एग्जांपल आप ये सोच रहे हो कि वो अपनी लाइफ में हैप्पी हैं, आपको नहीं याद करते, या उनके दिल में आपके लिए वो इमोशंस नहीं हैं, तो वो भी वहाँ से वही सोच रहे होंगे कि ये भी लाइफ में मूव ऑन कर चुके हैं और इनकी लाइफ में भी कोई और आ चुका है। तो जब आप अपने आप मिरर में देखना शुरू करते हो तो आप क्या देखते हो? आप देखते हो आपके फेस पे कोई रैशेज हैं या कुछ हैं, तो आप क्या करते हो उसको हील करने के लिए? आप एक्शंस लेते हो ताकि वो हील हो सके। तो जो ट्विन फ्लेम्स हैं वो आपके अंदर के जो रैशेज हैं वो आपको दिखाते हैं, और जब आप उनको फेस करते हो, एनकाउंटर करते हो उन सबको, तो आपको एक तरह से उनको डील करना आ जाता है। तो फॉर एग्जांपल अगर आपके अंदर किसी एक सर्टन सिचुएशन को लेकर ईगो है, या आपका कोई पास्ट का ट्रॉमा है जो आपने कभी हील नहीं करा या उसके ऊपर कभी वर्क नहीं करा, आप उसको डिफरेंट एक्टिविटी से सप्रेस करने की कोशिश कर रहे हो, ड्रिंक करके, एक्सेस शॉपिंग करके, और उसको सप्रेस करने के पास्ट को कोशिश कर रहे हो, तो उससे क्या होगा, आपका ट्विन वही एक्शन करेगा अनकॉन्शियसली, कॉन्शियसली भी नहीं। रनर चेजर दोनों के बीच में ही होता है।
तो रनर बेचारे इसलिए भागते हैं कि उनको इतना ट्रिगरिंग लगता है सब कुछ कि वो फेस नहीं करना चाहते उस टाइम पे अपने अंदर के वुंड्स को और उन सब चीज़ों को वो फेस नहीं करना चाहते और वो डरते हैं उनको फेस करने से, वो रेडी नहीं होते हैं उस टाइम पे उसको फेस करने के लिए। और ट्विन फ्लेम का जो ट्रिगर होता है वो एक ऐसा ट्रिगर है कि वो आपको आपके अंदर देखने के लिए मजबूर कर देगा। उनके उनका, उनके लिए जो आपके दिल में प्यार है ना, वो एक फ्यूल की तरह वर्क करता है आपको आगे बढ़ने में, हेल्प करने में। तो इसलिए बोला जाता है कि वो हमारे हाईएस्ट फॉर्म होते हैं मिरर के, और वो आपकी लाइफ में सिचुएशन बार बार रिपीट तब तक होगी जब तक आप उसको हील नहीं कर लेते। बिलीव it और नॉट, बहुत सारे जो चेजर्स हैं और रनर्स हैं वो एक मिस्टेक करते हैं यहाँ पे कि वो जब ट्विन से ब्रेकअप करते हैं वो और किसी रिलेशनशिप में चल जाते हैं वुंड्स को बिना हील करे, और वहाँ से उनको सैडनेस मिलनी शुरू होती है और उनको पता लगता है कि जो रिलेशनशिप एक ट्विन फ्लेम के साथ हो सकता है, ऑफ कोर्स वो आपका रिलेशनशिप किसी के साथ भी नहीं हो सकता है, क्योंकि अगर आपका रिलेशनशिप ट्विन फ्लेम के साथ, आप अपने ट्विन फ्लेम और अपने इनर वुंड से भाग रहे हैं, अपने फियर से भाग रहे हैं, तो वो दूसरे रिलेशनशिप में आपको शो होगा। अगर एक ने फॉर ग्रांटेड लिया है तो दूसरा भी फॉर ग्रांटेड लेगा ही लेगा, तो वो आपके पीछे फुटस्टेप्स जरूर फॉलो करेंगे। बट मिररिंग का मतलब ये नहीं होता है कि एक दूसरे की लाइफ आप बिल्कुल, फॉर एग्जांपल आपको लगता है कि आपकी ट्विन की लाइफ में काफ़ी सैडनेस है या कुछ लाइफ में ऐसी सिचुएशन है जहाँ पे वो आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, तो लोग कहते हैं अपने अंदर देखो कि आपके अंदर कहाँ सैडनेस है और कौन सी ऐसी जगह है जहाँ आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हो। नहीं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। मिररिंग का मतलब ज़रूरी नहीं है उनकी लाइफ में सैडनेस है आपकी लाइफ में भी वो सेम सैडनेस होगी ही होगी। ये डिपेंड करता है कि आप किस स्टेज पे हो इस टाइम। तो मिररिंग और भी तरह की होती हैं जहाँ पे सिमिलर थिंकिंग पैटर्न्स हो सकते हैं, आप दोनों के बिहेवियर पैटर्न हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल मान लो आपने अपने ट्विन से uh, दो या तीन साल से बात ही नहीं करी और आप ये सोचते रहे कि आ, वो बात नहीं करना चाहते आपसे, तो हो सकता है उन्होंने भी आपसे कांटेक्ट ना करा हो ये सोच के कि वो भी आप उनसे बात नहीं करना चाहते, वो भी सेम सोच रहे हैं इधर, आप भी सेम सोच रहे हो। तो बहुत बार आपकी थिंकिंग पैटर्न सेम हो जाते हैं, बिहेवियर पैटर्न आपके सेम हो जाते हैं। एंड यस, मैं एक चीज़ और बोलना चाहूँगी कि जो आप दोनों में क्वालिटीज़ है ना, जब आप यूनियन के करीब आ जाते हो, इनर यूनियन के करीब आ जाते हो, आपकी क्वालिटीज़ बहुत मैच करने लग जाती है।
मीन्स के आप हेल्दी डाइट लेना शुरू कर देते हो। आप नॉन हेल्दी डाइट से हेल्दी डाइट में अगर आप आप एक हेल्दी लाइफ हेल्दी लिविंग जी रहे थे हेल्दी डाइट पहले लेते थे तो आपके ट्विन सेम पैटर्न फॉलो करना शुरू कर देंगे वो हेल्दी लाइफ का और वो सब। क्यों? क्योंकि आप, आपने एक्शन लिया उसकी तरफ, आप ऑलरेडी एक्शन ले रहे थे उस तरफ, तो वो जब हील हुए, जो एक सर्टेन सिचुएशन थी जिस वजह से वो अनहेल्दी फूड खाते थे या अपने ऊपर फोकस नहीं करते थे, या फॉर एग्जांपल आप जिम आप एक्सरसाइज करते थे और आपके ट्विन नहीं करते थे, वो एक हेल्दी लाइफस्टाइल नहीं जी रहे थे, तो उनका पैटर्न भी वैसे सेम हो जाएगा और वो भी शिफ्ट हो जाएंगे कि एक्सरसाइज करनी है, अपनी बॉडी को हेल्दी रखना है जिस तरह भी रख सकें। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स होते हैं जहाँ पे आपके पैटर्न सेम हो जाते हैं और एंड में आके आप दोनों के मोस्टली हैबिट्स भी सेम होने लग जाती है। पॉजिटिव हैबिट्स जो उनके अंदर होती है वो आपके अंदर भी आनी शुरू हो जाती है। तो I hope ये आप लोगों के लिए यूजफुल रहा हो। Thank you so much.